वंदे मातरम साथियों, आज का वीडियो एक ऐसी चीज़ पर है जो दुनिया में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है, लेकिन क्या वो सच में हमारे लिए फ़ायदेमंद भी है? जी हाँ, आज का वीडियो होने वाला है चाय पर। अगर आप भी चाय पीते हैं तो ये वीडियो आपके बड़े काम का हो सकता है। भारत में 1750 के पहले कहीं भी चाय का नामो निशान नहीं था। जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है, चाय उनके लिए तो दवा का काम करती है, लेकिन दूसरे लोगों के लिए वो जहर बन जाती है। दूसरे नंबर पर आती है कॉफ़ी। जिन लोगों का बीपी नॉर्मल और हाई रहता है, चाय उनके लिए एक जहर है। ठंडे इलाकों में रहने वाले लोगों का ब्लड प्रेशर लो होता है और गर्म देश में रहने वाले लोगों का बीपी हाई। ठीक वैसे ही उनके पेट में सामान्य से ज़्यादा अम्ल भी होता है और ठंडे देशों के लोगों का पेट सामान्य से कम अम्लीय होता है। भारत के लोगों का रक्त एसिडिटी के मामले में पीएच स्केल पर 6.4 से लेकर 6.5 या 6.8 तक चला जाता है। यूरोप और अमेरिका में ये 8 के ऊपर ही रहता है। यहाँ के लोगों का रक्त थोड़ा क्षारीय होता है। चाय पीने वालों को चीनी के स्थान पर गुड़ का प्रयोग करना चाहिए। चीनी के प्रयोग में शरीर में अम्लता बढ़ती है और गुड़ के प्रयोग से दूध मिलाने की आवश्यकता नहीं रहती और इस चाय में थोड़ा नींबू डालकर इसे न्यूट्रल करके पी सकते हैं। इसको पीने से पहले पानी ज़रूर पिएं। अगर संभव हो सके तो हरे पत्ते की चाय पिएं। हरे पत्ते की चाय एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी वाली होती है। ये पत्ते वाली चाय जो टी डस्ट यानी जो चूरे वाली चाय होती है उससे काफ़ी बेहतर होती है। लेकिन आज के समय में ये जो पत्ते वाली चाय है ये मैक्सिमम चाय एक्सपोर्ट होती है विदेशों में। हमारे लिए जो बचता है वो टी डस्ट होता है, यानी कि जो चाय की पत्तियां होती हैं उनको छँटने के बाद जो डस्ट बचती है, जो कचरा बचता है, उसको चाय के फॉर्मेट में हमारे लिए ले आया जाता है। ब्लड प्रेशर वालों की प्रॉब्लम्स के लिए अगर चाय इतनी ख़राब है तो चाय हमें छोड़ देनी चाहिए। चाय का कोई विकल्प है, लेकिन जिनकी आदत पड़ी हुई है वो क्या करें? तो उनके लिए चाय का कोई विकल्प होना चाहिए। चाय के विकल्प के तौर पर बाज़ार में बहुत तरह के ग्रीन टी मौजूद हैं, बहुत तरह के काढ़े या फिर पेय मौजूद हैं, उनको आप ले सकते हैं। नहीं तो आप घर पर भी इनको तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आप अर्जुन की छाल का काढ़ा औषधि के रूप में पी सकते हैं। चाय और कॉफ़ी कभी ना पिएं। अर्जुन की छाल का काढ़ा रक्त से कचरे को साफ कर देता है, जिससे आपको हृदय जैसी बीमारियों से खतरा नहीं रहता। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, इन चार महीनों में अर्जुन की छाल का काढ़ा अवश्य पीना चाहिए, क्योंकि ये आपके शरीर से सारे कचरे को साफ कर देने वाला है। वो काढ़ा तैयार कैसे करना है, इसके लिए आपको आधा चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर लेना है, एक गिलास पानी, थोड़ा सा गुड़ दालचीनी, तुलसी का पत्ता, नींबू, काली मिर्च, हरी पत्ते वाली चाय, सौंठ, ये सारा कुछ मिलाकर आप एक काढ़ा तैयार कर सकते हैं, एक पेय तैयार कर सकते हैं। इसको इतना उबालें कि ये आधा रह जाए। आधा रहने पर इसको आप चाय की तरह पी सकते हैं। सौंठ में अदरक से ज़्यादा गुणकारी तत्व पाए जाते हैं, इसलिए सौंठ मिलती है तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप अदरक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अर्जुन की छाल से पथरी होने की शंका ना के बराबर रहती है। अगर आप चाहें तो ये काढ़ा शाम को भी पी सकते हैं, लेकिन सबसे जो अच्छा समय काढ़ा पीने का होता है वो होता है सुबह का। इसके अलावा दो तीन छोटी छोटी बातें हैं जो आपको और ध्यान रखनी है। अर्जुन की छाल का काढ़ा, जीरे का काढ़ा, अजवाइन का काढ़ा, ये सभी क्षारीय होते हैं। इनको आप सुबह के समय ले सकते हैं। सुबह दूध नहीं पीना होता है, लेकिन फिर भी अगर सुबह दूध पीना ही है तो आंवले के साथ पी सकते हैं। लेकिन जो दूध होता है उसको पीने का सर्वोत्तम समय शाम को सूर्यास्त होने के बाद का है। आप गर्मियों के समय में यानी मार्च, अप्रैल, मई और जून में केवड़ा डालकर, खस डालकर पानी भी पी सकते हैं। बरसात शुरू होने से पहले ये पानी बंद कर दीजिए। चाय न पीने का एक और कारण आपको बता देते हैं, क्योंकि मेरा एक मित्र है जो चाय मिल में काम करता है, शुगर मिल में काम करता है। उन शुगर मिल में जो चीनी बनाने का प्रोसेस होता है, अगर वो आपने देख लिया तो फिर आपकी इच्छा नहीं होगी कि आप चाय पिएं, या आपके मन में एक तलब होती है जिस कारण से आप चाय पीते हैं। वहाँ पर चीनी तैयार कैसे होती है? बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में जो गन्ने के बड़े बड़े ट्रक आते हैं वो हफ्तों तक लाइन बनाकर खड़े रहते हैं। धीमे धीमे जब काम शुरू होता है तो ये ट्रक के ट्रक जाते हैं और उन ट्रकों को पलट दिया जाता है सीधा मशीन में। ना उन गन्नों की सफाई होती है और ना ही उनकी कोई देख रेख। उसमें कोई इंसेक्ट भी हो सकते हैं, कीड़े मकोड़े हो सकते हैं, यहाँ तक कि बड़े बड़े चूहे भी उनमें होते हैं जो कभी मर जाते हैं तो वो उसी पीसने के साथ साथ उस गन्ने के रस के साथ मिक्स होकर आपके जूस में आ जाते हैं। उस जूस को अलग अलग स्तरों पर फिल्टर किया जाता है, मतलब चेक भी किया जाता है। वहाँ पर सीमेंट के बड़े बड़े टैंक बने होते हैं जो खुले रहते हैं, जो गं, गंदे भी होते हैं देखने में, और उन्हीं मर से उन्होंने उस जूस को निकाला और उसको चेक किया, उसको टेस्ट किया, उसके बाद वापसी उसको उसमें घेर दिया। उसके बाद ये कई प्रोसेस से होते होते गुजरता है और फिर लास्ट में जब ये एक गाढ़ा तरल रह जाता है तो फिर उसको टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है कि इसमें कितनी शुगर है। उसके बाद फिर इसको चीनी के फॉर्मेट में तैयार कर दिया जाता है। चीनी जब तैयार की जाती है तो इसमें शुद्ध करने के लिए इसमें बहुत सारे केमिकल्स डाले जाते हैं। शुद्ध से मतलब ये है साफ़। इसको साफ़ करने के लिए, इसको सफ़ेद बनाने के लिए इसमें बहुत सारे केमिकल्स मिलाए जाते हैं और वो केमिकल्स आपके लिए इतने ख़तरनाक होते हैं जो आपको बीमार कर सकते हैं। उसके बाद चीनी को साफ़ कर दिया जाता है उन केमिकल्स की मदद से और फिर वो बड़े बड़े बोरों में उनको पैक कर दिया जाता है और फिर जाकर बड़ी बड़ी कंपनीज में छोटे छोटे पैकेट्स में पैक करके आपके सामने आ जाता है। कहीं कहीं बाज़ार में खुली चीनी भी मिलती है। तो इन सब चीज़ों से अगर आप बचना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है, इनसे बचिए, क्योंकि ये शुद्ध भी नहीं है आपके लिए और हेल्दी भी नहीं है। इसके लिए आप चीनी का विकल्प ले सकते हैं। चीनी का विकल्प आपके बाज़ार में देसी खांड के रूप में ले सकते हैं। अगर अवेलेबल नहीं है तो आप मांग पैदा कीजिए, वो आपको उपलब्ध कराएंगे। गुड़ ले सकते हैं या फिर आप चाहें तो मिश्री ले सकते हैं, लेकिन वो मिश्री धागे वाली मिश्री होनी चाहिए।
इस ये सारी चीज़ें आप चीनी के विकल्प के तौर पर ले सकते हैं। आप चाहें तो शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज़ार में एक तुलसी आती है जिसको स्टीविया बोलते हैं, स्टीविया भी ले सकते हैं। उसका पैक्ड जो एक्सट्रैक्ट है वो भी मिलता है, जिसमें एक या दो ड्रॉप भी मीठा करने का काम करता है। शुगर के मरीज़ भी स्टीविया को ले सकते हैं क्योंकि ये शुगर फ्री होता है। तो हमारे पास चीनी के बहुत सारे विकल्प मौजूद हैं, तो आप चीनी को छोड़ दीजिए, उसके साथ ही आप ये चाय को छोड़ दीजिए तो आप काफ़ी हद तक स्वस्थ हो जाएंगे। एसिडिटी की प्रॉब्लम 80% तक आपके शरीर से कम हो जाएगी। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।